आज हम बनाएँगे सबसे सस्ता और इंस्टेंट बनने वाला बर्थडे मिनी केक। तो इस केक को हम बनाएँगे एकदम घर के सामान से, कुछ भी आपको ज़्यादा नहीं लगाना पड़ेगा और चालीस रुपये से भी कम में ये केक बन के रेडी हो जाएगा। तो आइए केक की रेसिपी को स्टार्ट करते हैं। यहाँ पे मैंने लिया है मिक्सर ग्राइंडर का जार और इसमें हम डाल देंगे दो पैकेट चॉकलेट फ्लेवर का बिस्किट। तो क्रीम सहित इसको तोड़कर डाल देना है। तोड़ने से क्या हो जाएगा, ये पीसने में हमको इजी हो जाएगा, ग्राइंड करके इसका पाउडर अच्छी तरह से फाइन पाउडर रेडी हो जाएगा। लेकिन हमको यहाँ पे पाउडर नहीं डालना है, यूज़ करना है, यहाँ पे हमको दूध डालना है साथ में। तो पहले हम तोड़ लेते हैं दोनों भी पैकेट के बिस्किट को। और यहाँ पे टूट चुका है हमारा दोनों पैकेट बिस्किट। अब हम डालेंगे दूध। तो दूध हमको इतना डालना है जिससे कि हमारा बैटर बहुत ज़्यादा गाढ़ा भी ना हो और बहुत ज़्यादा पतला भी ना हो, मीडियम थिकनेस का चाहिए हमको। अब इसमें हम डालेंगे लेमन का जूस। तो एक चौथाई लेमन को हमने इसमें जूस डाल दिया है। लेमन का जूस डालने के बाद इसमें हम यूज़ करेंगे इनो। तो इनो हमको इनो फ्रूट सॉल्ट डालना है हमको, सिर्फ आधा पाउच बस परफेक्ट होगा इतने छोटे केक के लिए। इनको हम मिक्स करेंगे। तो इनो को हम दूध, बिस्किट और लेमन जूस के मिक्सचर में अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। और मिक्स करने के बाद अब हम जिस बर्तन में केक बनाना है, तो यहाँ मैं टिफ़िन के बॉक्स में बना रही हूँ। आप चाहे तो किसी एल्युमिनियम का बर्तन भी ले सकते हैं। और यहाँ पे ये बेकिंग पेपर है, इसको हमने इंसर्ट कर दिया है बेस में। और इसके ऊपर डालेंगे हम अपना बैटर केक का। अब बैटर को डालने के बाद इस तरह से हम थोड़ा सा बबल्स को रिमूव कर देंगे और बस अब ये हमारा बेकिंग के लिए रेडी है। तो सात से आठ मिनट तक कुकर को हमने मीडियम टू लो फ्लेम पे प्रीहीट किया है। अब हम ढक्कन निकाल के एक कटोरा को पलट के इस पर केक का बर्तन रख के और लो फ्लेम पे सीटी को निकाल कर इस तरह से लिड लगा देंगे। और तीस मिनट के बाद ये हमारा केक बिल्कुल रेडी हो चुका है। तो आइए हम इसको चेक कर लेते हैं। यहाँ पे मैंने टूथपिक डाल के देखा और ये बिल्कुल क्लीन निकला है, गीला नहीं निकला है। इसका मतलब केक हमारा बेक हो चुका है। अब ठंडा करने के बाद हम इसको रिमूव करेंगे। तो इस तरह से नाइफ़ को हम चारों साइड से घुमाएंगे और ईज़िली अंदर बटर पेपर है तो निकल जाएगा ये केक। और ये देखिए, ये हमारा सॉफ्ट स्पॉन्जी चॉकलेट केक बन के रेडी हो चुका है। तो यहाँ पे देखिए ये कितना सॉफ्ट और स्पॉन्जी बना है, एकदम परफेक्ट बेक हुआ है। तो अब इसकी डेकोरेशन के लिए हम ये क्या करेंगे, यहाँ पे मैंने सिर्फ और सिर्फ दस रुपये का जो चॉकलेट सिरप का पाउच आता है वो मैंने यहाँ पे लगा दिया है। और इसको हम थोड़ा सा नाइफ से प्लेन कर लेंगे इस तरह से कि सब जगह इसका सिरप फैल जाए। और बस इसके बाद ही हमारा केक रेडी हो चुका है, मिनी बर्थडे केक, वो भी चॉकलेट फ्लेवर में एकदम सस्ते वाला। और इसके ऊपर हमने थोड़े से काजू लगा दिए और रेडी हमारा बर्थडे केक।